मंत्र मंडल के मेरे वरिष्ट सही होगी देश के रक्षा मंत्री श्रिमान राजनाथ सिंग जी श्री अर्जुन मुंडा जी श्री कीरन डिज्जू जी श्रिमती रेणु का सिंग जी और देश भर से हाँ आए वे मेरे प्यारे नवजवान साथियों कोरोना ने वाकई बहुत कुछ बदल कर रख दिया है मास्क कोरोना टेश दोगज की दूरी यह सब अब असल अगराय जैसे रोजमरा की जिन्दिके का हिस्सा बन गया है पहले जब फोटो निकालने जाते थे तो कैमरामन कहता था स्माइल हम मास्क के कारण वो भी बोलता नहीं है यहां भी हम देख रहे हैं कि अलग अलग जगर बैठने की विवस्था करनी पड़ी है काफी फैलाव रखना पड़ा है लेकिन इसके बावजूद भी है आपका उत्सा आपकी उमंग उसमें कोई कमी नजर नहीं आ रही है बैसी की बैसी साथ्यों आप यहां देश के अलग-अलग कौने से आये हैं यहां देश के दूर सुदूर जंजत ये खेत्रों से आये साती है NCC, NSS के उर्जावान, युवा भी है और राजपत पर अलग-अलग राज्यों की जहां की अलग-अलग राज्यों का संदेश बाकी देश तक पहुचाने वाले कलाकार साथी भी है राजपत पर जब आप जोश के साथ कदम ताल करते हैं तो हर देश वासी जोश से भर जाता है जब आप भारत की समर्थ कला, संस्कृति, परंपरा और विरासत की जांकी दिखाते हैं तो हर देश वासी का माथा गवरव से और उन्चा जाता है और मैंने तो देखा है कि परेड के समय मेरे बगल में कोई न कोई देश के प्रमुख रहते हैं इतनी सारी चीज़े देख करको उनको बड़ा सर्प्राइज होता है बहुत सारे सवाल पूसते रहते हैं जानने का प्रयास करते हैं देश के किस कौन में है, क्या है, कैसा है जब हमारे आदिवासी साथी राजपत पर संस्कृतिके रंग बिखेरते हैं तो संपूर भारत उन रंगों में रंग जाता है, जीव मुठता है गन तंत्र दिवेश के परेड भारत की महान सामाजिक सांस्कृतिक विराशत के साथ ही हमारे सामरिक सामर्थ को भी नमन करती है गन तंत्र दिवेश की परेड दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र को जीवंत करने वाले हमारे सम्रिधान को नमन करती है मैं आपको 26 जन्वरी को बहतरीन प्रदर्शन के लिए बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूँ आपसे एक आग्रह भी है अपी दिल्ली में ठिक ठाक ठन पड़ रही है जो साउट से आये होंगे उनको तो परिशानी और होती होगी और आप कई दिन से यहाँ है लेकिन आप मैं से बहुत से लोग जैसा मैंने कहां शर्दी के आदी नहीं है इतनी सुबह उठकर आपको ड्रील के लिए निकलना होता है मैं यही कहूँगा कि आप अपनी साहट का ध्यान जुरूर रखिएगा साथियों इस वर्ष हमारा देश अपनी आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहा है इस वर्ष गुरुतेक वहदूर जी का 400 वा प्रकास पर्वदी है और इसी वर्ष हम नेता जी सुभाज चंद्र बोश की 125 वी जन्म येंति भी मना रहे है अब देश ने ये ताय किया है कि नेता जी के जन्म दिवस को हम पराक्रम दिवस के तौर पर मनाएंगे कल पराक्रम दिवस पर ना उनकी कर्म होवी कोड़े कोड़कता में ही था आजाजी के 75 वर्ष गुरुतेक वहदूर जी का जीवन नेता जी का शावर्य उनका होसला ये सब कोच्छ हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेरना है हमें देश की आजादी के लिए अपना सर्वस्वन न्योचावर करने का अउसर नहीं मिला क्योंकि हम ऐसे दिक्तम लोग आजादी के बात प्रता हुए है लेकिन सर्वस्वन न्योचावर करने का मोका नहीं मिला लेकिन हमें देश ने अपना सर्वस्रेश्ट आउर्पित करने का अउसर जरूर दिया है हम जो भी देश के लिए अच्छा कर सकते हैं भारत को मजबूत बनाने के लिए कर सकते हैं तो हमें करते ही रहना चाएंगे साथ हो ये गणतंत्र दिवस की परेड की तैयारियों के दोरान आपने भी मैसूस किया होगा कि हमारा देश कितनी विवितता से भरा हुआ है अनेकों भाशाएं अनेकों बोलियां अलग अलग खान पान कितना कुछ अलग है लेकिन भारत एक है भारत यानी कोटी-कोटी सामान्य जन के खुन पसिने अकांचाओं और अपेच्छाओं की सामुहिक शक्ति भारत यानी राज्यनेक राष्ट्र एक भारत यानी समाजनेक भाव एक भारत यानी पंथनेक लक्ष एक भारत यानी रिवाजनेक मुल्य एक भारत यानी भाशायनेक अभिवक्ति एक भारत यानी रंग अनेक ते रंगा एक अगर एक पंथि में कहें तो भारत में रास्ते भले ही अलग-अलग हैं लेकिन गंतव्य एक ही हैं मंजील एक ही हैं और ये मंजील हैं एक भारत स्रेश्च भारत साथियों आज एक भारत स्रेश्च भारत की ये सास्वत भावना देश के हर कौने में प्रकट हो रही हैं मजबूत हो रही हैं आपने भी देखा और सुना भी होगा कि मिजोरम की चार साल की बाली का उसने बंदे मात्रम जब गाया तो सुनने वाले को घर्व से भर देता है केरल्स के स्कूल की एक बच्ची जब कठीन परिश्रम से सीख कर एक हिमाचली गीत बड़े पर्फ्रेक्शन के साथ गाती है तो रास की ताकत महसूस होती है तेलूगू बोलने वाली है कि बिटिया जब अपने स्कूल प्रोजेक्ट में बड़े रोचक डंग से हर्यान भी खान पान का परिश्र देती है तो हमें भारत की स्रेश्ट का के दर्शन होते हैं साथियों भारत की इसी ताकत से देश और दुनिया को परिचत करने के लिए एक भारत स्रेश्ट भारत एक पॉर्टल बनाया गया है और आप तब तो डिजीटल जनरेशन वाले हैं तो जुरूर वहां जुरूर चाहिएगा इस पॉर्टल पर एक भारत स्रेश्ट भारत जो पॉर्टल बनाया है उस पर जो व्यंजन विधियों का सेक्शन है उस पर एक हजार से भी अधिक लोगों ने अपने प्रदेश के व्यंजन साजा किये हैं कभी समय निकाल कर आप इस पॉर्टल पर को जरूर देखिएगा और परिवार में भी कहिए ज़र आज मां बताओ ये आपको बहुत आनद आएगा ताथियों बीते दिनों कोरोना खाल में स्कूल, कॉलेज आदी बंद होने पर भी देश के युवाओं ने डिजिटल माध्यम से अन्य राज्यों के साथ वेमिनार किये हैं इन वेमिनार्थ में म्यूजिक, डांस, खान-पान की अलग-अलग राज्यों की अलग-अलग सहलियों पर बड़ी विशत चर्चाएं की हैं आज सरकार की भी कोशिज हैं कि हर प्राम्त, हर खेत्र की भाशाएं, खान-पान और कला का पुरे देश में प्रचार प्रसार हो देश में भारत के हर राज्य के लहन सहन, तीच चोहार के बारे में जागुरुकता और बड़े मिशेश तोर पर हमारी सम्रुद्य आदिवासी परंपराओं, आर्ट और क्राम से बहद देश बहुत कुछ सीख सकता है इन सबको आगे भाने में एक भारत स्रेष्ट भारत भ्यान बहुत मदद कर रहा है साथियों, आज कल आपने सुना होगा, देश में बहुत बोला जाता है, सब्दूर सुनाई देता है भोकल फॉर लोकल जो अपने घर के आस्पाच चीजे बन रही है, स्थानिय स्थर पर बन रही है उस पर मान करना, उसका गर्व करना, उसे प्रोथसाहित करना यही हैं वोकल फॉर लोकल लेकिन यह वोकल फॉर लोकल की भावना तब और मजबूत होगी जब इसे एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना से शक्ती मिलेगी हर्याना की किसी चीज की शबद मैं, मैं तमिल नाडू में रहता हूं, मुझे गर्व होना चाहिए केरल की किसी चीज का मैं हिमाचल में रहता हूं, मुझे घर्व होना चाहिए एक छेत्र के लोकल प्रोड़क्ट पर दूसराख शेत्र भी गर्व करेगा उसे प्रोचाहिट करेगा, तभी लोकल प्रोड़क्ट की पहुंच देश भर में होगी उसमें एक ग्लोबल प्रोड़क्ट बनने की ताकत पैदा होगी, साथियों यह वोकल पर लोकल, यह आत्मनिर भर भारत अभ्यान इनकी सभलता आप जैसे नवजवानों पर टिकी हुई है और आज जब मेरे सामने NCC और NSS के इतने सारे नवजवान है उनको तो सिख्षा, दिख्षा, सिष्ट सब यही दिखिया जाता है मैं आज आपको एक छोटा सा काम दे रा चाहता हूँ और देश भर के मारे NCC के नवजवान मुझे जरूर इस काम में मदद करेगी आप एक काम कीजिए सुबह कूछ करके आपको सोने तक जिन चीजों का आप उपयोग करते हैं कुछ पेश हो, प्रस हो, कांगा हो, कुछ भी, कुछ भी घर में AC हो, मोबाइल फोन हो, जो भी जराद देखिये तो कितनी चीजों की आपको जरूरत होती हैं दिन भर में और उसमें से कितनी चीजे हैं जिसमें हमारे देश के मद्दूर के पसिने की महग है कितनी चीजे हैं जिसमें हमारे इस महान देश की मिट्टी की सुधन्द है आप चौक जाएंगे जाने अंजाने में इतनी चीजें विदेश की हमारे जीवन में गुज गई हैं हमें पता तक नहीं है एक बार उस पर देखेंगे तो पता चलेगा कि आत्म निर्भरत भारत बनाने का सबसे पहला करतव्य हमीशे सुरू बना चाहिए इसका मतलब मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आपके पास कोई विदेशी चीज है तो कल जाके फैक दो यह मैंने कह रहा हूँ मैं यह भी नहीं कह रहा हूँ कि दुनिया में कोई अच्छी चीज हो हमारी यहां नहों तो उसको लेने से मना करें यह नहीं हो सकता लेकिन हमें पता तक रही है है एसी यह चीज यह हमारे रोजमरा की जिन्दगी में हम से अमें प्रकार से गुलाम बना दिया है मांसिंग गुलाम बना दिया है आप अपने परिवार के सब को बिठा करके जरा सुची बनाईए एक बार देखिए फिर आपको कभी मेरी बात को याद दे करना पड़ेगा आपके आत्मा कहेगी कि हमने हमारे देश का कितना नुक्षान कर दिया है साथियों भारत आत्मनिर्वर किसी के कहने भर से ही नहीं होगा बल्कि जय था मैंने कहा आप जैसे देश के युवा साथियों के करने से ही होगा और आप ये तब और ज्यादा बहतर तरीके से कर पाएंगे जब आपके पास जरूरी स्किल सेट होगा साथियों स्कील के काउशल के इसी महत्व को देखते हुए ही 2014 में सरकार बनते ही स्कील डेवलप्मेंट के लिए विशेश मंत्रालाई बढाये गया इस अभ्यान के तहट अब तक साड़े पांच करोड से अधिक युवा साथियों को अलग-अलग कला और काउशल की ट्रेनिंग दी जाते हैं काउशल वकास के इस कारकम के तहट स्रिप ट्रेनिंग ही नहीं दी जा रही बलकि लाखो युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार में मदद भी की जा रहे हैं कि भारत के पास स्किल युवा भी हो और स्किल सेट्स के आधार कर उन्हें रोजगार के नए आउसर भी मिले सात्यों आत्म दिर भर भारत के लिए युवाओं के कौशल पर ये फोकस भी देश की नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती ने प्रस्तुत किया हैं आप भी उसको देख पाएंगे इसमें पढ़ाई के साथ साथ ही पढ़ाई के उप्योग याने अप्लिकेशन पर भी उतना ही बल दिया गया है राष्ट्रिय शिक्षा नीती की कोशी ये है कि युवाओं को उनकी रूची के अनुसार विशय चुन्ने की आजादी दी गई है उनको कब पढ़ाई करनी है कब पढ़ाई छोड़ दी है और कब फिर से करनी है इसके लिए भी फ्लेक्सिविलिटी दी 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 है कोशी यही है कि हमारे विद्यार्थी जो कुछ खुच से करना चाहता है वो उसी में आगे बढ़े है साथियों नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती में पहली बार वोकेश्टल एजुकेशन को एजुकेशन की मुख्यधारा में लाने का गंबीर प्रयास किया गया है कक्षा छे से ही विद्यार्थियों को स्थानिय जरुरतों और स्थानिय व्यवस्वाव से जुड़ा अपनी रूची का कोई भी कोर्स चुनने का विकल्प दिया गया है ये सर्फ पढ़ाने के कोर्स नहीं होंगे बलकि सीखने और सिखाने के कोर्स होंगे इसमें स्थानिय कुसल कारीगरों के साथ प्रैक्टिकल अनुभव भी दिया जाएगा इसके बाद चरण बद्ध तरीके से सभी मेडिकल स्कूलों के सेक्षणिक विशव में वैवसाइग सिख्षा को एकिकुत करने का भी लक्षा है मैं आज आपको ये विस्तार से इसलिए भी बता रहा हूँ क्योंकि आप जितना जागरूख होंगे उतना ही आपका भविश्य भी उजवल होगा साथियों आप सभी ही आत्म निर्भर भारत भ्यान के असली करणधार है NCC हो, NSS हो, क्या फिर दूसरे संगडन हो आपने देश के सामने आने वाली हर्चनोती और संकड के समय अपनी भूमी का निभाई है कोरोना कान में भी आपने जो काम किया वालेंटियर्स के रूप में उसकी जितनी प्रसुंसा की जाए वो कम है जब देश को शासन प्रसासन को सबसे अधिक जरुरत थी तब आपने वालेंटियर्स के रूप में आगे आकर जवसाएं बनाने में मदद की आरग्य सेत्व एप को जन जन तक पहुंचाना हो या फिर कोरोना संक्रमार से जुड़ी दूसरी जानकारियों को लेकर जाग रुपता आपने प्रसंशन ये काम किया है कोरोना के इस कान में फिट इंडिया भ्यान के माध्यम से फिटनेस के प्रती एवर्नेस जगाने का आपका रोल महत्वपुन रहा है साथियों जो आपने अभी तक किया उसको अब अगले चरण पर ले जाने का समय आ गया है और मैं आप से इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपकी पहुंच देश के हर हिस्से हर समाज तक है मेरा आप से आगरह है कि आपको देश में चल रहे कोरोना वैक्षिन अभ्यान में भी देश की मदद करने के लिए आगे आना है आपको वैक्षिन को लेकर सही जानकर या देश के गरीब से गरीब और सामाने से सामाने नागरी को देनी है कोरोना की वैक्सिन भारत में बना कर भारत के वेज्ञानिकों ने अपना कर्तव्य बखुवी निभाया है अब हमें अपना कर्तम ही निभाना है जूट और अफ़ा फ्यलाने वाले हर तंत्र को हमें सही जानकारी से परास्त करना है हमें याद रखना है कि हमारा गणतंत्र इसलिए मजबूत है क्योंकि ये कर्टव्य की भावना से संकल्पित है इसी भावना को हमें मजबूत करना है इसी से हमारा गणतंत्र भी मजबूत होगा और आत्मनिर्फरता का हमारा संकल्पित भी सित्त होगा आप सभी को इस महत्वकुन राष्टिय पर्म में शरीख होने का आउसर मिला है मन को घड़ने का देश को जानने का और देश के लिए कुछ ने कुछ करने का इस से बड़ा सांसकार कोई और नहीं हो सकता है जो सवभाईगे आप सबको प्राप्त हुआ है मुझे भी स्वास है कि 26 जनवरी के इस भव्य समारों के बाद जब यहां से घर लोटेंगे तो आप यहां के अनेक चीजों को याद रख करके जाएंगे लेकिन साथ साथ यह कभी नहीं भूलना कि हमें देश को अपना सर्वस्रेष्ट अर्पित करना ही है करना ही है करना ही है मेरी आप सबको बहुत बहुत शुक्ताना है बहुत बहुत धन्वाद लेटिस अपडेट और खबरों के लिए टीवीन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले